Good evening, class 5, HolyChild School. This is page number 37 of your grammar book. Question B तक हम लोगों का हो गया था। Question C, make sentences with the interrogative adjectives given below using nouns from the box. तो नाउन्स आपके बॉक्स में दे रखे हैं, पाथ, बूट्स, नंबर। इन, इनको आप लेके सेंटेंस बनाओगे। जैसे व्हाट से, what is your favourite number, question mark, ऐसा कर सकते हो। What is the colour of your boots, ऐसा कर सकते हो। तीन है, तीन में अलग अलग लोगे जो तीन दिए हुए हैं। Next page, page 38, emphasising adjectives. Now सबसे पहले मीनिंग समझेंगे हम, नीचे दिया हुआ है। वर्ड सच एज होल यानी पूरा, कंप्लीट यानी ये भी पूरा, टोटल यानी पूरा, एब्सोल्यूट ये भी मतलब पूरा, ओन मतलब अपना, अटर मीन्स एकदम, वेरी मीन्स बहुत, are often used with nouns to strengthen और एम्फसाइज देम। तो इनको हम, इन शब्द को हम, इन वर्ड्स को जो हमने पढ़ा अभी, नाउन के साथ यूज करते कई बार, उनको एम्फसाइज यानी जोर डालने के लिए, उन शब्दों के ऊपर जोर डालने के लिए they are called emphasising adjectives. इसलिए इनको एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव्स बोला जाता है। एम्फसाइज मतलब जोर डालना। जैसे कि ऊपर दिया हुआ है, Mister Harris looked at the skyscrapers. Skyscrapers बोलते हैं ऊंचे ऊंचे बिल्डिंगों को। इन अटर अमेजमेंट, यानी अमेजमेंट यानी चौंक जाना, अटर यानी बहुत। He found the whole place a complete mystery. पूरा जगह उनको पूरा पूरा एक रहस्य लग रहा था। When he went to get a good view of the city from a rooftop, rooftop यानी छत, he saw an absolute muddle of buildings. Absolute यानी पूरा, मडल यानी पूरा, बिल्डिंग बिल्डिंग चारों तरफ, पूरा बिल्डिंग बिल्डिंग ही चारों तरफ। In his own opinion, own, own यानी अपना, ओपिनियन यानी विचार में या अपने मन में, the best view is from a bridge और hill top at the very edge of the city. सबसे बेस्ट व्यू यानी नज़ारा कहाँ से है? एक ब्रिज के ऊपर से या तो हिल टॉप यानी पहाड़ के ऊपर से अच्छा दिखता है, जैसे कि हम चित्र में देख सकते हैं। तो Number one, note the highlighted words in the story above, जो हमने देखा हाईलाइटेड यानी जो काले काले। Now circle the word that emphasizes or give special importance to the underline noun. तो यहाँ पर नाउन के अंदर अंडरलाइन किया हुआ है, तो आपको सर्कल करने हैं जो उसके ऊपर जोर डालता है। जैसे नंबर ए में भाई एब्सोल्यूट है, नंबर टू में होल है, बी में, नंबर सी में आपका कंप्लीट है। बड़ा ही आसान था। Number two, fill in the blanks with a suitable word pair from the box below. जोड़ा आपको यूज करना है। People who are always late are an, जो लोग हमेशा लेट होते हैं वो क्या है? आर एन, एन है यानी इसका भावल से स्टार्ट होगा, तो भावल वाले हमारे दो हैं, एक एब्सोल्यूट ब्यूटी ए से है और एक अटर न्यूसेंस। अटर न्यूसेंस यानी पूरे बकवास। तो एब्सोल्यूट ब्यूटी सुंदर वाली तो कुछ बात ही नहीं है, तो आपका होगा अटर न्यूसेंस। नंबर ए में an utter nuisance. Pete's new sports car is an, यहाँ भी एन है, तो ये अब बचा एक ही वाला बचा भावल वाला, एब्सोल्यूट ब्यूटी। पीटर का नया कार बिल्कुल धमाका, मतलब सुंदर, दारुम फटाफटी। Number C, trying to get rid of weeds, weeds यानी जंगली पौधे, is a total waste of energy. जंगली पौधे निकालना मतलब पूरा energy waste. Dinesh and Sonal spend the whole time arguing. Dinesh और सोनल ने अपना पूरा वक्त आर्ग्यूइंग यानी बहस करने में बिता दिया। Next, let's practice. Circle the correct emphasizing adjective to complete each sentence. Number one, the doctor said that I should have a dash break for a month. Complete break for a month. पूरा एक महीना rest, break. I don't want to spend the whole day sightseeing. Whole day यानी पूरा दिन, टोटल भी मतलब पूरा होता है, लेकिन बेटर है आपका होल, होल डे। साइट सीइंग यानी सारा दिन मैं साइट सीइंग यानी यहाँ वहाँ सीन वगैरह देख नहीं सकता हूँ। He had lost his money and was facing utter ruin. Whole ruin नहीं, होल यानी पूरा होता है, अटर र्यून नहीं, र्यून यानी बर्बादी, पूरा बर्बादी उसको फेस करना पड़ रहा था, सामना करना पड़ रहा था। I shouldn't have bought that dress, मुझे वो ड्रेस नहीं करना ही चाहिए था। It was a complete mistake, वो पूरा पूरा गलती था। His house is the furthest away in the colony, उसका घर कॉलोनी में सबसे ज़्यादा दूर है। It is at the very end of the road, very end means एकदम रास्ते के आखिर में। The concert was an absolute triumph. Concert यानी गाना नाच का कोई जो प्रोग्राम होता है, पूरा ट्रायम्फ यानी पूरा सक्सेस था। टेक नोट में देखो, the adjective whole is often used to emphasize the length of a period of time, यानी समय के लिए। जैसे डे आपका है, whole day, he spend the whole day. The adjective own is used to emphasize possession, यानी अपना खुद का, this is my own bedroom.
बी वाला जो है ये अपने आप करोगे, ये जो क्वेश्चन बी है बॉक्स दिया हुआ आपको, ये बी वाला अपने आप करोगे। उसके बाद से हम अच्छा सी वाला थोड़ा बता ही देते हैं ताकि ये खत्म हो जाए यहाँ तक का। Number C, rewrite each sentence using an emphasizing adjective of your choice in the correct position. तो इनको आपको सेंटेंस को दोबारा लिखना है एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव यूज करके। इसको हम कुछ भी नहीं बताएँगे आपको, एक भी नहीं बताएँगे। तो आप बाकी सारे बता दिए, आप हमको बाकी तो कर लोगे आप, क्योंकि आंसर हमने बता दिए। बी और सी आप ज़रूर भेजोगे मुझे फोटो खींच के, किताब में हो जाएगा, ये जगह है, बढ़िया से लिखना। और अगर चेक नहीं कर पाते हैं तो ज़रूर आप मैसेज करना कि सर चेक नहीं हुआ है, काइंडली चेक it, तो मैं ज़रूर चेक कर दूंगा। कभी-कभी टाइम नहीं मिलता है। तो यहाँ तक आप बी और सी हमको भेजोगे फ़ोटो, बाकी फ़ोटो भेजने की ज़रूरत नहीं, कर ज़रूर लेना किताब में। Thank you very much.